हेलो एवरीवन, तो आज एक्सपायरी है और हम इन डेप्थ बात करेंगे कि एज अ ऑप्शन बायर और सेलर आप कौन सा स्ट्राइक प्राइस बाय कर सकते हैं या सेल कर सकते हैं और क्यों, क्या स्टॉप लॉस होगा, क्या टारगेट होगा। और साथ ही साथ बात करेंगे एक ऐसी स्पेशल न्यूज की जो आपके लिए अच्छी है। Market में कुछ ऐसा डाटा पॉइंट मैं आपको दिखाऊंगा जो आपके लिए बेनिफिशियल है एज अ ऑप्शन बायर। वो लास्ट पे बात करेंगे कि क्या वो डाटा पॉइंट्स है जो आपके लिए बेनिफिशियल है। तो चलिए पहले एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। अगर मैं bank Nifty की बात करूं तो कहीं ना कहीं कल bank Nifty में भी एक इनसाइड कैंडल बनी। तो अगर मैं 15 मिनट में देखूं कि कौन कौन से हमारे इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं इसमें, अगर आप 15 मिनट में देखेंगे तो कल का और परसों का जो लो है that is very important. Now it is a very important support for the market. Bank Nifty के लिए आज के लिए काफी अच्छी इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा। अगर आप देखेंगे तो एक डाउन ट्रेंड चल रहा था और कल कहीं ना कहीं Market ने उससे ऊपर क्लोजिंग दी। अगर आज Market ने इस ट्रेंड लाइन से ऊपर सस्टेन किया तो आप इस लेवल से ऊपर बाइंग कर सकते हैं अराउंड 35,800 का लेवल, लेकिन आपको टारगेट मिलेगा जस्ट 200 टू 300 पॉइंट्स, मींस 36,000 एक रेजिस्टेंस का काम करेगा, उसके बाद 36,100 ये एक फाइनल टारगेट है आपका। अगर मैं बॉटम साइड की बात करूं तो बेटर रहेगा कि आप सेल इससे नीचे करें, अराउंड थर्टी फोर फाइव थाउजेंड थ्री हंड्रेड से नीचे सेल करेंगे तो आपको इजीली 35,000 तक का टारगेट मिल जाएगा। चलिए ऑप्शन चेन देखते हैं वहां पे क्या सिनेरियो है हमारे पास। जो मैं बात कर रहा था कि एक बड़ी मूव आ सकती है आज के लिए, तो उसके पीछे क्या रीजन है वो लास्ट पे बात करेंगे। आज अगर मैं ऑप्शन चेन की बात करूं तो यहाँ पे थोड़ी बहुत अनवाइंडिंग हुई, आपको पता है, और यहाँ पे थोड़ा बहुत बिल्डअप हुआ। अगर मैं सपोर्ट की बात करूँ तो यहाँ पे ये एक लेवल, ये एक लेवल है अच्छा जो 35,500 का सपोर्ट का काम करेगा। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो 35,000 का लेवल एक अच्छी खासी सपोर्ट का काम करेगा। ऊपर हमारे पास रेजिस्टेंस का लेवल है 36,000। तो एज अ ऑप्शन बायर आप क्या कर सकते हैं, 36,000 के आसपास आपको पुट बाय का प्लान करना चाहिए और 35,300 के आसपास आपको कॉल बाय का प्लान करना चाहिए। अगर Market ने 3,000 तोड़ दिया फिर आपको पुट में बेनिफिट होगा अप टू this level, यहाँ पे फिर आप कॉल बाय का प्लान कर सकते हैं। तो चलिए Nifty की बात करें। Nifty के डेली टाइम फ्रेम में अगर आप देखेंगे कल Market ने कहीं ना कहीं 500 से नीचे आने की कोशिश की लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया। तो अभी के लिए हमारे पास यही एक सपोर्ट का लेवल काम करेगा जो है अराउंड नियर टू 500 के लेवल, 483 और 500 के आसपास। अगर मैं रेजिस्टेंस की बात करूं तो रेजिस्टेंस होगी हमारी ये हाई 700 के आसपास। चलिए 15 मिनट में देखते हैं कि कहाँ पे आप बाय और सेल कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं ये एरिया अच्छा होगा आपके लिए बाइंग के लिए। अगर Market इससे ऊपर 5 मिनट से ऊपर सस्टेन किए 10 टू 15 मिनट्स तो आप बाय का प्लान कर सकते हैं। और अगर आप एक सेफ बाय करना चाहते हैं तो ये एक ट्रेंड लाइन निकल के आ रही है, इस ट्रेंड लाइन से ऊपर जब भी इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ यहाँ से आप बाय कर सकते हैं। और आपका टारगेट होगा फर्स्ट 650 लेवल। 650 काफी अच्छा लेवल है।
तो मींस इजीली आपको 100 पॉइंट्स की मूव मिल जाएगी। और अगर 650 क्रॉस हो गया तो आपको नियरली अराउंड 700 तक का टारगेट मिल जाएगा। तो अभी के लिए 700 एंड नीचे की साइड पे 500, ये दोनों इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं Nifty में। तो चलिए अब ऑप्शन चेन देखते हैं क्या है वहां पे और क्यों मार्केट बुलिश रह सकती है, सॉरी वोलेटाइल रह सकती है आज। अगर मैं Nifty के ऑप्शन चेन की बात करूं तो यहाँ पे काफी अच्छी खासी अनवाइंडिंग हुई, यहाँ पे भी अनवाइंडिंग चल रही है, तो मुझे स्लाइटली बेयरिश लग रही है ये ऑप्शन चेन। यहाँ पे काफी अच्छा बिल्डअप हुआ, 67 लाख का बिल्डअप 600 के आसपास, यहाँ पे 41 लाख, ये कहाँ पे टफ फाइट चल रही है 500 के आसपास। Let's see who will win. तो अब बात करते हैं कि क्यों आज मार्केट काफी वॉलेटाइल रह सकती है। अगर आपने ना ऑप्शन चेन देखी हो Nifty की और bank Nifty की, तो अगर Nifty में देखेंगे तो यहाँ से अनवाइंडिंग चल रही है और यहाँ से भी अनवाइंडिंग, दोनों साइड पे अनवाइंडिंग चल रही है। और अगर आप bank Nifty देखेंगे तो, तो bank Nifty में भी अनवाइंडिंग चल रही है, दोनों साइड मिक्स्ड अनवाइंडिंग है। लुक एट इट, अनवाइंडिंग यहाँ से भी हो रही है, यहाँ से भी हो रही है और यहाँ से भी काफी हद तक अनवाइंडिंग हो रही है। जब कभी आपको ऐसी मिक्स्ड अनवाइंडिंग देखे तो मैंने ऑब्जर्व किया है कि मार्केट में एक बड़ी मूव के चांसेस होते हैं। और सेकंड, अगर मैं आपको प्राइस एक्शन के ऊपर दिखाऊं तो अगर मैं प्राइस एक्शन की बात करूं तो आप देख सकते हैं कि मार्केट में एक काफी तीन दिन काफी अच्छी रैली हुई थी। मैंने उस दिन भी कहा था कि मार्केट एक रैली के बाद एक रेस्ट लेती है, तो मार्केट ने दो दिन का रेस्ट हो चुका है। मे भी हो सकता है आज आने वाले एक आधे दिन में, मोस्ट प्रोबेबली आज भी हो सकता है या कल भी हो सकता है कि मार्केट अपना ट्रेंड डिसाइड करेगी। अगर मार्केट को ऊपर जाना है then it will break this high and will start moving up. अगर 700 ब्रेक हुआ तो 800 इजीली आ जाएगा, 100 पॉइंट्स की मूव श्योर है। लेकिन अगर मार्केट को नीचे जाना हुआ तो उसको ये लेवल ब्रेक करना पड़ेगा 410 का। तो अगर 400 का 10 लेवल ब्रेक हुआ तभी मैं मानूंगा कि हाँ मार्केट बेयरिश हो गई है। तो ये दो लेवल काफी इंपॉर्टेंट है। वैसे ऊपर के अप ट्रेंड के लिए 800 का लेवल इंपॉर्टेंट है, लेकिन 700 से ऊपर आपको इजीली मूव मिल जाएगी। डाउन ट्रेंड के लिए 410 ब्रेक होगा तभी हमें एक अच्छी खासी मूव मिलेगी। So these two reasons are there कि मार्केट में एक अच्छी खासी मूव आज हो सकती है, तो आप कॉन्शियस रहिए, इंपॉर्टेंट लेवल्स के पास ट्रेड कीजिए और कोशिश कीजिए एटीएम के लेवल को ट्रेड करने की। Thank you everyone, thank you so much. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाला कोई वीडियो आपका मिस ना हो। Bye bye.